हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ चर्चा कर रहे हैं पीएचडी के एडमिशन के विषय के ऊपर। और विषय ये है कि पीएचडी के एडमिशन के लिए जो न्यू रूल यूजीसी ने लाया है कि नेट के अंकों के आधार पे पीएचडी में एडमिशन होगा, तो नेट में कितना अंक लाया जाए तो हमें पीएचडी में एडमिशन मिलेगा। आपको पता होगा कि यूजीसी के न्यू रूल के अकॉर्डिंग कहा गया है कि कोई भी विश्वविद्यालय अब रिटन टेस्ट आयोजित नहीं कराएगी पीएचडी के एडमिशन के लिए, जो कि पहले रिटन टेस्ट विश्वविद्यालय सिर्फ यानी खुद आयोजित कराती थी और जो विद्यार्थी सफल होते थे उनको पीएचडी एडमिशन के लिए इंटरव्यू राउंड में बुलाया जाता था। और फिर देखा जाए तो रिटन टेस्ट यानी लिखित परीक्षा और आपके साक्षात्कार के मेरिट, अंकों के मेरिट के आधार पर पीएचडी में प्रवेश दिया जाता था। जो लोग जेआरएफ होते थे वो रिटन टेस्ट नहीं देते थे, डायरेक्ट इंटरव्यू दे के वो लोग प्रवेश पा जाते थे पीएचडी में। लेकिन अब कहा गया है यूजीसी के न्यू रूल के अकॉर्डिंग कि अब नेट का एग्जाम जो होगा उसी के अंकों के आधार पे आपको पीएचडी में एडमिशन मिल जाएगा। कोई भी विश्वविद्यालय रिटन टेस्ट नहीं कंडक्ट कराएगा, सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू कंडक्ट करा सकती है। और नेट का जो स्कोर होगा वो एक वर्ष के लिए, वन ईयर के लिए वैलिड होगा। अगर एक वर्ष के अंतर्गत आपको पीएचडी में एडमिशन नहीं मिलता है तो अगले वर्ष आपको फिर से देखा जाए तो नेट का एग्जाम देना पड़ेगा। ठीक है, तो अब आपके द्वारा पूछा जा रहा है कि कितना मार्क्स, कितना अंक लाना ज़रूरी है तो हम पीएचडी में देखा जाए अप्लाई कर सकते हैं एडमिशन के लिए। तो आपको बता दें कि नेट में देखा जाए, नेट के एग्जाम में दो पेपर होते हैं। पेपर वन होता है जो कॉमन होता है और पेपर टू जो होता है वो स्पेसिफिक सब्जेक्ट का होता है। तो पेपर वन और पेपर टू अगर जनरल कैटेगरी से हैं तो फोर्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट मार्क्स देखा जाए दोनों पेपर में लाना ज़रूरी है। और अगर रिजर्व कैटेगरी से हैं तो थर्टी फाइव परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स देखा जाए तो दोनों पेपर में लाना ज़रूरी है। यानी कि इससे ऊपर आप स्कोर लाएंगे तभी जाके आप सफल माने जाएंगे इस एग्ज़ाम में, नहीं तो आप देखा जाए इस एग्ज़ाम में डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। ठीक है, तो यानी कि 40% से ज़्यादा अंक अगर आपका आए जितना उतना ही आपके लिए बेहतर होगा, लेकिन इससे नीचे नहीं आना चाहिए। तभी जाके आप आवेदन कर सकते हैं किसी भी विश्वविद्यालय में पीएचडी के प्रवेश के लिए। और आपके इसी अंकों के आधार पे, नेट के अंकों के आधार पे ही देखा जाए तो आपको भेजा जाएगा इंटरव्यू राउंड में, जो लोग हाईएस्ट स्कोर के रहेंगे, और फिर इंटरव्यू के आधार पे आपको देखा जाए तो प्रवेश मिलेगा। तो ये चीज़ आपकी समझ में आ गई होगी कितना मार्क्स चाहिए तभी जाको जाके आपके अब नए नियम के आधार पे आपको एडमिशन मिलेगा। ओके, तो thanks for watching educational channel. अगर इससे आपको कोई भी एक्स्ट्रा देखा जाए इन्फॉर्मेशन और भी लेना है कमेंट कर सकते हैं। और जब तक नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel. आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।